Hi students, welcome to ixambee. So I B P S S O twenty twenty twenty-one का इस साल का notification आ गया है। अभी ये जो notification आया है वो newspaper में आया है और इसका जो प्रॉपर notification है, ऑफिशियल notification, वो वेबसाइट पर जल्दी आने वाला है। आइए देखते हैं newspaper में ये जो आर्टिकल आया है, काफी सारे newspaper में ये आर्टिकल आया है। तो इसके अंदर क्या है, I B P S S O जो है that is specialist officer, और ये इन छह पोस्ट के लिए वैकेंसी निकालता है जो कि है I T officer, agriculture field officer, राजभाषा अधिकारी, law officer, H R personnel officer, marketing officer. तो ये छह पोस्ट के लिए I B P S S O हर साल निकालता है। जैसे पी ओ और क्लर्क निकलते हैं वैसे ही एवरी ईयर साल के एंड में एस ओ भी निकलता है। तो इसका जो एग्जाम है वो दिसंबर और जनवरी में टेंटेटिवली है, उसकी डेट्स भी आ गई हैं। आइए देखते हैं इस notification में और क्या क्या दिया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है कि जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो कब से स्टार्ट होगा, तो सेकेंड नवंबर से लेकर ट्वेंटी थर्ड नवंबर तक जो है ये रजिस्ट्रेशन आपका चलेगा। यानी कि आप सेकेंड नवंबर से ट्वेंटी थर्ड नवंबर तक फॉर्म फिल कर सकते हो। और इसका जो एग्जाम होगा वो छब्बीस दिसंबर सत्ताईस दिसंबर को होगा, या तो छब्बीस को होगा या सत्ताईस दिसंबर को, आपका इसमें से किसी एक डेट को एग्जाम होगा। तो जो आपका प्री एग्जाम है वो आपका छब्बीस या सत्ताईस दिसंबर को हो जाएगा। मेंस एग्जाम जो है वो जनवरी में होगा, चौबीस जनवरी को मेंस का एग्जाम होगा। तो डेट्स आउट हो गई हैं कि आपका दिसंबर एंड में प्री का एग्जाम है, जनवरी एंड में मेंस का एग्जाम है, और फाइनली आपका जो सिलेक्शन है वो अप्रैल तक हो जाएगा। ये जो है अभी न्यूज़पेपर में आया है, ये बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ है, जल्दी ही ये वेबसाइट पे आ जाएगा। सेकेंड नवंबर से आप अप्लाई भी कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स बहुत ही कम टाइम है, अगर आप टाइम देखें तो कितना है, टू मंथ्स के आसपास आपके पास टाइम है इसकी प्रिपरेशन के लिए। आप इनमें से किसी भी एग्जाम के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जो जो आपकी स्पेशलाइज्ड क्वालिफिकेशन है, अगर आपने I T से कुछ किया हुआ तो I T officer के लिए जाएंगे, एग्रीकल्चर में आपकी डिग्री है तो एग्रीकल्चर में जाएंगे, लॉ ग्रेजुएट है तो लॉ ऑफिसर के लिए जाएंगे। तो ये एक बहुत प्रोफेशनल के लिए अच्छी जॉब है। तो स्टूडेंट अभी सिर्फ इतनी ही डिटेल दी थी, मैं आपको लास्ट ईयर जो टू थाउजेंड नाइनटीन में जो notification आया था उसके हिसाब से कुछ डिटेल बता देता हूँ कि इसमें eligibility और एज लिमिट क्या रहती है। एज लिमिट जो पिछले साल जो इसमें रही थी वो थी ट्वेंटी से थर्टी के बीच में। ये मैं पिछले साल का डेटा ले रहा हूँ। इसमें मिनिमम एज ट्वेंटी होती है, मैक्सिमम थर्टी होती है। यहाँ टू थाउजेंड नाइनटीन लिखा है क्योंकि ये पिछले साल का है, तो हो सकता है इस बार जब notification आए तो वहां पे लिखा हो फर्स्ट नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी तक ट्वेंटी से थर्टी के बीच में आप होने चाहिए हो। बाकी जब notification आएगा तो उसमें पता चलेगा, but based on last data मैं आपको नंबर दिखा सकता हूं कि बीस से तीस साल वाले लोग इसमें एलिजिबल होते हैं। और रिलैक्सेशन भी मिलता है, एस सी एस टी को फाइव इयर्स, जो ओ बी सी है उनको तीन साल, इसके अलावा और भी रिलैक्सेशन मिलते हैं एज में कैटेगरी वाइज। तो स्टूडेंट ये था notification के बारे में। हमारे पास ऑलरेडी I B P S A F O का और I B P S I T officer का ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल है। ये बेस्ट ऑनलाइन कोर्सेज है जिसमें आपको क्रिस्प कंटेंट मिलता है, फैकल्टीज, एक्सपीरियंस फैकल्टी के साथ आपकी लाइव क्लासेस होती हैं, बहुत सारे आपको वन ऑन वन सेशंस भी मिलते हैं, तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं कराया तो ये इन कोर्सेज के लिंक आपको डेमो में मिल जाएंगे, प्लीज चेक करिए। And student I B P S S O prelims क्योंकि सबके लिए कॉमन होता है तो इसका कोर्स हम जल्दी ही लॉन्च करने वाले हैं और I B P S law officer का भी जो कोर्स है वो हम जल्दी लॉन्च करने वाले हैं। तो जो स्टूडेंट लॉ ऑफिसर के लिए हैं या प्री exams की ही प्रिपरेशन करना चाहते हैं पहले, तो इसका कोर्स जल्दी ही लॉन्च हो जाएगा हमारी वेबसाइट पे। एंड स्टूडेंट AFO का जैसे मैंने बताया ऑनलाइन कोर्स है जिसमें आपको बहुत सारी videos, P D F, full length practice test, हजारों questions, live classes, doubt sessions, study hive sessions हैं, चैप्टर टेस्ट हैं, आपको यहाँ पे बहुत कुछ इसके अंदर मिलेगा। इसके अलावा SOIT का भी हमारे पास ऑनलाइन कोर्स है जिसमें आपको शॉर्ट वीडियोस चार सौ के आसपास, thousands of questions to practice, बहुत सारे full length mock test, doubt clarifying sessions, chapter test, even interview की प्रिपरेशन भी इसके अंदर कराई जाती है। तो स्टूडेंट आप हमारी सक्सेस स्टोरीज भी देख सकते हैं हमारे स्टूडेंट्स की, ये आपको मिल जाएगा लिंक डिस्क्रिप्शन में। बहुत सारे बच्चे हमारे यहाँ से सिलेक्ट होते हैं IBPS SO में। ठीक है स्टूडेंट, तो हमारे free mock test जरूर प्रैक्टिस करते रहे, सारे के सारे mock test I exam भी बिल्कुल फ्री हैं, प्रैक्टिस करते रहिए। और जैसे ही इसका ऑफिशियल notification आएगा विद फुल डिटेल्स, हम लोग फिर आएंगे नई वीडियो के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. And हमारे पास AFO के लिए, एग्री exams के लिए हमारा एक अलग चैनल है, that is agribee. अगर आप नाबार्ड या AFO की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एग्रीबी चैनल पे भी जा सकते हैं। Thank you, thanks for watching.